तो ये बैक साइड में है Howrah Mumbai Gitanjali express and we have finally reached Howrah station, one of the largest station of India. वो भी मेरे साथ में कृष्णा। और यार इंडियन रेलवे ऐसा क्यों करती है, हम लोग की हालत ख़राब हो गई है। ट्रेन डिले हो चुकी है छः घंटा। हम लोग का शेड्यूल पूरा जो था आज का ख़राब कर दिया है ट्रेन ने, और इसकी जिम्मेदारी भी कोई नहीं लेता। इंडियन रेलवे को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता नॉर्मल पीपल्स के टाइम से। सो फाइनली स्वागत है आप सभी का हावड़ा, डायरेक्टली हावड़ा स्टेशन से। सो, अभी हम लोग हावड़ा में क्या कर रहे हैं, ये हेलो तो बोल दे।
हाय।
वो भी इसका फर्स्ट टाइम ट्रैवल है, इतना लंबा ट्रैवल इसका फर्स्ट टाइम का है, और इसके आगे भी बहुत सारे अभी ट्रैवल होने वाले हैं। तो हावड़ा में हम लोग क्या कर रहे हैं, हावड़ा में आप लोगों को मैं लेके आया हूँ Dakshineshwar Kali और Kalighat काली माता के दर्शन कराने। सो, अभी निकलते हैं हावड़ा स्टेशन से, और पहले हम लोग अपने स्टे का इंतज़ाम करते हैं। हम लोग का स्टे का कुछ अभी फिक्स नहीं है यहाँ पे, तो पहले यहाँ से निकलते हैं और देखते हैं स्टे का, उसके बाद देखते हैं आगे का प्लान क्या है, क्योंकि आज का दिन तो हम लोग का रुइन हो चुका है इंडियन रेलवे द्वारा, thanks to Indian railway. छः छः सात सात घंटे ट्रेनें लेट, बारह बारह दस दस घंटे भी ट्रेनें लेट, और किसी को कुछ लेना देना नहीं है। आम आदमी के टाइमिंग का किसी की वैल्यू नहीं है। हाँ, सो फाइनली मैंने टॉवल ऊपर कुछ नहीं पहना है। <laughs> मैं वैसे अभी नहाने जा रहा था, तो फाइनली हम लोग को अपने बजट में एक होटल मिल गया है। वैसे आ, अपना क्या बोलते हैं, हावड़ा स्टेशन पे आ, रेलवे संपत यात्री करके I R C T C का वो प्राइवेट रेलवे निवास है, बट वहाँ पर पता नहीं उनके पास रूम्स बहुत सारे हैं, डॉर्मेट्री भी है एंड रूम्स की कैपेसिटी भी बहुत अच्छी है, बट डायरेक्टली उन्होंने रूम का प्राइस बताया एटीन हंड्रेड रुपीज़ एंड बोलते उसके नीचे रूम्स ही अवेलेबल नहीं है, डॉर्मेट्री भी अवेलेबल नहीं है, जबकि पूरा खाली पड़ा हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि वो जो संपत रेल यात्री निवास है उसका ऑनलाइन बुकिंग नहीं होता, ऑफलाइन जब आप आओगे तो ही बुकिंग होगा। एंड आपको लगभग दो सौ किलोमीटर से ज़्यादा का आपका जर्नी होना चाहिए एंड रिटर्न टिकट भी होना चाहिए। तो हम लोग का रिटर्न टिकट भी कल का ही है, फिर भी डायरेक्टली उन्होंने अठारह सौ रुपये वाला ही रूम बताया कि वही है, उसके अलावा डॉर्मेट्री भी नहीं है, नीचे के रूम्स भी नहीं है, जबकि रूम्स उनके पास छः सौ रुपये से जो प्राइसिंग है वो छः सौ रुपये से है। तो पता नहीं क्या था, तो हम लोगों ने वहाँ पर नहीं किया। तो मतलब वन नाइट मुझे स्टे करना है, मुझे कल यहाँ से निकलना ही है, कल चार बजे की ट्रेन है तो कल यहाँ से निकलना है, तो वन नाइट के लिए एटीन हंड्रेड रुपीज़ देना, और वो भी हम लोग की ट्रेन ने आज का जो शेड्यूल है वो बर्बाद कर दिया है, क्योंकि सुबह बारह बजे ट्रेन पहुँचने वाली थी, दोपहर में बारह बजे, और ट्रेन ने हम लोग को हावड़ा पहुँचाया है शाम के साढ़े छः बजे लगभग। तो हमारा आज का शेड्यूल तो पूरा ट्रेन ने बर्बाद कर दिया। तो हमें कल सुबह जल्दी माता रानी के दर्शन को, जैसे कि आप लोगों को पता है माता रानी के दर्शन को जाना है, तो कल सुबह जल्दी निकलेंगे एंड माता रानी के दर्शन करेंगे, फिर अपनी चार बजे की ट्रेन है। और तो फिर ये हम लोग ने कोजी रूम में अपने बजट में रूम मिल गया, तो ये रूम हम लोग ने ले लिया। ये रूम है कोलकाता में, हावड़ा में नहीं है। हुगली नदी को उस साइड है हावड़ा, इस साइड है कोलकाता, तो कोलकाता में रूम है। तो अभी चल के फ्रेशन अप हो जाते हैं, बहुत वाट लग गई है, पूरा फेस की भी वाट लग गई है। तो मिलते हैं फ्रेशन अप होने के बाद। बाबू। सो अभी हम लोग का आज का दिन तो ख़राब हो चुका है, तो अभी फ़िलहाल जा रहे हैं हावड़ा ब्रिज पे, थोड़ा सा कुछ खाएंगे पियेंगे घूमेंगे। एंड ये ये भाई साहब को बस पकड़नी थी हावड़ा की, मतलब कोलकाता की बस, तो अभी बस पकड़ लिया हम लोगों ने। बहुत स्लो बोल रहा हूँ ना मैं, क्योंकि बस में क्राउड है तो ज़्यादा तेज़ बोल नहीं सकता। सो अभी हम लोग ने बस ले लिया और मिलते हैं डायरेक्टली हावड़ा में, हावड़ा ब्रिज पे, मतलब हावड़ा में तो कोलकाता में तो है ही हम लोग, हावड़ा ब्रिज जा रहे हैं यहाँ से। तो फाइनली बैक साइड में अपने है हावड़ा ब्रिज। <laughs> ये हम लोगों ने कुर्ता ले लिया, शॉपिंग कर लिया थोड़ा सा। तो बैक साइड में हावड़ा ब्रिज, और थोड़ा सा अभी यहाँ पे घूमते हैं, अपना तो सुबह जाना है क्योंकि ये टाइम तो जा नहीं पाएंगे, तो सुबह जाएंगे। तो फिलहाल थोड़ा सा खाना पीना खा लेते हैं, वैसे भी आठ नौ बजने, साढ़े आठ बज गए I think. तो कुछ खाएंगे पियेंगे, थोड़ा सा घूमेंगे और सुबह जाएंगे आप लोग माता रानी के दर्शन को। हाँ तो अभी हम लोग ने ये अभी हमारे ऊपर है हावड़ा ब्रिज ये, और थोड़ा सा घूम लिया हावड़ा ब्रिज, मतलब हावड़ा ब्रिज पे जा रहे हैं अभी, और खाना पीना खा लिया है। पीछे वो था पीछे घाट था, तो घाट में भी थोड़ा सा जाके घूमा, थोड़ा सा फोटो, नाइट हो गया तो नाइट विजन में इतना फ़ोटो नहीं आ रहा था तो फोटो भी लिया। और ये है हावड़ा ब्रिज। तो बचपन से हावड़ा ब्रिज हावड़ा ब्रिज पढ़ते थे, अभी हावड़ा ब्रिज पे चढ़ रहे हैं। एक वो मिथ था, मैंने यहाँ के अंकल से पूछा, टैक्सी से हम लोग गए थे, उनसे पूछा, जब आ, बहुत सारे लोग ने सुना होगा कि हावड़ा ब्रिज दोपहर में बंद कर दिया जाता है कुछ मिनट के लिए, ऐसा लिखा हुआ है कि वो गिर जाएगा दोपहर में इसलिए बंद। तो यहाँ के लोगों से मैंने पूछा, अंकल से पूछा, तो उन्होंने बोला ऐसा कुछ भी नहीं है, मिथ है वो खाली। तो यह है हावड़ा ब्रिज और उसको हम लोग चल रहे हैं। हावड़ा ब्रिज बचपन से सुन रहा था, देख रहा था, अभी हावड़ा ब्रिज देख भी लिया, मतलब देखा नहीं था, देख लिया अभी। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि हावड़ा ब्रिज बंद रहता है दोपहर में, चालू ही रहता है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। अब हावड़ा ब्रिज घूमते हुए चलते हैं अपने होटल पे और वहाँ से निकलेंगे कल सुबह भवतारिणी माँ के दर्शन को। तो मिलते हैं कल सुबह। सो गाइस गुड मॉर्निंग, सुप्रभातम, जय माँ काली, डायरेक्ट फ्रॉम कोलकाता। तो अभी फिलहाल फिलहाल सुबह बस स्टार्ट हो चुकी है। किससे पूछना यहाँ पे kalighat के बारे में?
तो अभी हम लोग आ गए होटल से और यार सुबह के साढ़े चार बज रहे अभी, साढ़े चार बजे इतना <laughs> इतनी सुबह हो चुकी है, हम लोग को कुछ आइडिया नहीं था। तो अभी हम लोग जा रहे हैं kalighat टेम्पल। kalighat टेम्पल पाँच बजे ओपन हो जाता है, तो पहले kalighat टेम्पल जाएंगे, वहाँ से फिर Dakshineshwar भवतारिणी माता के दर्शन को जाएंगे। और तो सब लोग एक बार बोल दो, एक बार बोल दो जय माँ काली, और चलते हैं माता रानी के दर्शन को। और ये सुबह के साढ़े चार बज रहे हैं, इसका तो थोड़ा सा वियर्ड लग रहा है क्योंकि मुंबई में छः बजे भी ऐसा नहीं होता। सो भाई अपन लोग ने टैक्सी ले लिया है kalighat के लिए और हम लोग की नींद भी पूरी हुई है। ट्रेन में भी ऐसे हालत ख़राब हो गई थी, फिर रात में भी घूम फिर के बारह बजे एक बजे सोए, एंड then वापस सुबह सुबह चार बजे उठ गए। तो चलते अभी दर्शन करने। तो फाइनली अपन लोग kalighat मंदिर पहुंच गए हैं और ये भैरव बाबा का मंदिर है पीछे, और यहाँ पे जगन्नाथ भगवान का भी मंदिर है। जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ। तो आज यहाँ पे जगन्नाथ, आज भगवान की रथ यात्रा भी है, तो यहाँ पे बीस तारीख के रथ यात्रा है। तो अपने यहाँ पे हमेशा बड़े बड़े इवेंट्स होते ही रहते हैं, तो महाप्रभु की रथ यात्रा भी है। अपन लोग तो अभी Dakshineshwar में है और चल रहे हैं माता रानी के kalighat माता रानी के दर्शन को, kalighat काली माता के। और पीछे भैरव बाबा का मंदिर था। तो सामने हो चुके हैं माता रानी के मंदिर के दर्शन, ये सामने मंदिर है। तो ये है पूरा, मतलब अंदर आएंगे तो kalighat मंदिर अंदर इस साइड है। और ये पूरा ऐसा मार्केट लगता है, अभी मार्केट पूरा खुला नहीं है तो मार्केट लगता है। और यहाँ से आप लोग मतलब माता रानी के लिए चढ़ा हुआ भेंट यहाँ से परचेस कर सकते हो। तो अभी पूरा तो खुला नहीं है मार्केट, अभी पूरा खुल जाएगा। और यहाँ से आप लोगों को जो अगर अंदर पूजा देनी है तो पंडित भी पंडित जी भी मिल जाएंगे, उनको अपने हिसाब से दक्षिणा दे के आप लोग को अंदर पूजा दे सकते हो। या फिर डायरेक्टली सामान, अगर आप लोग को कुछ नहीं करना तो सामान अपना खुद से लो, क्योंकि फिर वो आपका लंबा चौड़ा बजट बना देंगे। तो सामान खुद से ले लो, उनको मना कर देने का, और सामान खुद से ले लेने का और खुद से लेके दर्शन कर लेने का माता रानी के। तो अभी हम लोग ने प्रसाद ले लिया और जा रहे माता रानी के दर्शन को, तो जल्दी से कर लेंगे दर्शन। और ये पंडित जी अपने को दर्शन कराएंगे। सुबह सुबह आ गए अपन लोग साढ़े पाँच बजे, इतना और लाइट है ना साढ़े पाँच बजे, ऐसा लग रहा है कि सुबह के आठ बज गए, आठ नौ बज गए। तो चलते माता रानी के दर्शन को।
तो टाइमिंग तो पाँच बजे का दिखाता है कि पाँच बजे मंदिर खुल जाता है एंड आज मंगलवार भी है, तो अभी तक तो मंदिर खुला नहीं है। बैक साइड में है गेट, गेट नंबर कितना है? गेट नंबर दो है। तो यहाँ से एंट्री होने वाली है, अभी तक मंदिर खुला नहीं है, मतलब अंदर पूजा पाठ चालू है तो अभी दर्शन के लिए खुला नहीं है। एंड हम लोग ने कैमरा वैमरा अलाउड नहीं तो कैमरा रख दिया बैग में। तो देखते हैं अभी कितने बजे तक खुलेगा, साढ़े साढ़े पाँच पौने छः तो बजने आ गए, बोल रहे छः बजे खुलेगा, तो देखते हैं। और यह बैक साइड में यह है मंदिर का गेट और ये नया गेट का कंस्ट्रक्शन चालू है, पीछे पुराना गेट। सो भाई लोग जय माँ काली। और अपने दर्शन हो चुके हैं, दर्शन बहुत अच्छे से हुए, लेकिन सिस्टम भाई बहुत गंदा है। इतनी लूट मार मची है ना आपसे डायरेक्टली, अगर आप लाखों भी रुपए लेके आओगे ना, ऐसा लूट लेंगे आपसे, इस नाम पे उस नाम पे उस नाम पे उस नाम पे कि पूछने का नहीं, तो बी केयरफुल। और दर्शन तो हो गए माता रानी के, बट अभी सामने है भैरव, पहले मैं बोला ना भैरव बाबा, तो पहले भैरव बाबा नकुलेश भैरव, तो उनके दर्शन पहले करने चाहिए।
पंडित।
हम लोग सीधा चले गए मंदिर में, तो दर्शन करके अभी हम लोग भैरव बाबा के दर्शन कर लेते हैं। ये सामने है भैरव बाबा का मंदिर। हाँ तो मैं भाई लोग अपने भैरव यहाँ से ऐसा जाएंगे, सामने भैरव बाबा का मंदिर है। एंट्री नया कंस्ट्रक्शन चालू है यहाँ पे पूरा। तो पहला भैरव बाबा के दर्शन, नकुलेश भैरव है, नकुलेश्वर भैरव। माँ जो है Dakshineshwar Kali, एक्चुअल में जब हम लोग सुनते हैं Dakshineshwar Kali, तो एक जो Dakshineshwar में मंदिर है, Dakshineshwar में जो मंदिर है वही अपने दिमाग में आता है। तो वहाँ पे तो रानी रासमणि जी ने वो मंदिर बनवाया था और माता यहाँ पे है और वहाँ पे भी माता है, लेकिन ये शक्तिपीठ है, इक्यावन शक्तिपीठ में से एक शक्तिपीठ। यहाँ पे माता सती के दाएं पैर का अंगूठा गिरा था। और कुछ पुराणों में ऐसा भी वर्णित है कि ये जो चार प्रमुख है उसमें से मुख्य खंड है ये, लेकिन उससे ज़्यादा मान्यता प्राप्त नहीं है। ज़्यादा मान्यता प्राप्त जो है वो आ, माता सती के दाएं पैर का अंगूठा गिरा, इस बात को ज़्यादा मान्यता प्राप्त है। तो यहाँ पे है सामने kalighat काली मंदिर। और भाई खुद से मैं रिकमेंड करूँगा किसी भी पंडित का यहाँ पे ना लेवे। अगर आपको दान धर्म करना है तो ठीक है आप कर सकते हो, लेकिन दान धर्म में आपका कम से कम वो पंडित लोग दस से बारह हज़ार रुपये खा जाएंगे दो सेकंड में। ये भी है वो भी है ऐसा वैसा ये सब बोल के खा जाएंगे। तो कम से कम एक काम कीजिए, खुद ही अपना हार फूल लीजिए और माता रानी के दर्शन कर लीजिए। आपको ज़बरदस्ती गर्भगृह में नहीं तो बाहर से ही दर्शन कर लीजिए, वरना वो गर्भगृह में भी घुसाएंगे, उसके भी पैसे लेंगे, ये भी डाल दीजिए, पाँच हज़ार डाल दीजिए, छः हज़ार डाल दीजिए, करेंगे माँ के हाथ पे रख दो, माँ के हाथ पे। ऐसा खेल चालू है इन लोग का। डायरेक्टली माँ के हाथ पे पैसे रखवा रहे अपने नाम पे कि पाँच हज़ार रखो माँ के हाथ पे, दस हज़ार रखो माँ के हाथ पे। तो ये सीन बहुत गंदा है, बहुत गंदा।
लेकिन माता रानी की कृपा, पता नहीं किस प्रकार की कृपा, माँ की ही कृपा है, मेरे दर्शन इतने अच्छे से हो गए। कृष्णा बाहर से चला गया, मुझे उन ऐसे ही अंदर <laughs> खींच लिया उसने, फिर मैं अंदर चला गया, फिर वापस गर्भगृह में माँ के एकदम सामने, और मुझे तो समझ में नहीं आ रहा था क्या करना है। तो दर्शन तो अपने अच्छे से हो गए। और आ, Kalighat आने के लिए आप हावड़ा में कहीं पे भी आ जाओ तो वहाँ पे मेट्रो है, ब्लू लाइन मेट्रो पकड़नी है, blue line metro Kalighat station. हम लोग ने तो सुबह सुबह आए थे, हम लोग तो पाँच बजे बोले, टाइम दिखा रहा था पाँच बजे मंदिर खुल जाता है, बट पाँच बजे नहीं खुला मंदिर, मंदिर साढ़े छः बजे खुला है, क्योंकि माता का माता का श्रृंगार हो रहा था और कपड़े चेंज हो रहे थे, ऐसा उन्होंने बताया, पता नहीं, ये भी बता रहे थे वो साल में एक बार माता का कपड़ा चेंज होता है, तो वो कपड़े चेंज, तो आज ये है वो है। तो आज हम लोग का वैसे देखा जाए तो बहुत अच्छा ऑस्पेशियस दिन है, मंगलवार, और मंगलवार के दिन माता रानी के दर्शन हो गए अच्छे से। अभी Dakshineshwar माँ भवतारिणी के दर्शन को जा रहे हैं हम लोग। तो आ रहे हो यहाँ पे तो बी केयरफुल। और यहाँ पे आने के लिए कोलकाता में कहीं पे भी आ जाओ, वहाँ से मेट्रो चीपेस्ट वे रहेगा, मेट्रो पकड़ो, ब्लू लाइन मेट्रो, और Kalighat स्टेशन उतर जाना है। वहाँ से वॉकेबल दस से पंद्रह मिनट का डिस्टेंस है। और ख़ुद से प्रसाद खरीदो और ख़ुद से जाके दर्शन कर लो, कितनी भी गर्दी होवे। अगर आपको घाई है तो आप बार्गेनिंग कर सकते हो पंडितों से, बार्गेनिंग करने पे भी आपकी वाट लगेगी, चिल्लाएंगे आपके ऊपर, ऐसा वैसा ये वो, दो चार मंत्र बोलवा देंगे लाइन में खड़े खड़े, बोलेंगे पूजा करवा रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा गंदा सिस्टम बना रखा है इन्होंने, माँ के दरबार में बना रखा है। यहाँ तक कि गर्भगृह के अंदर, ये बात मुझे समझ में नहीं आ रही, बोल रहे माँ के हाथ पे रखो पाँच हज़ार अपनी फैमिली के नाम पे, इसके नाम पे। अरे भाई तुम मांग रहे हो तो अलग बात है, माँ के भी हाथ पे रखवा रहे हो, कमाल है। तो अभी ठीक है कुछ भी है, बट सुकून तो मिल गया। तुझे मिला कि नहीं रहा सुकून? ये तो भड़क गया था बहुत। <laughs>
बहुत ज्यादा सुकून मिल गया.
नहीं, दर्शन करके, माँ के दर्शन करके।
दर्शन एक नंबर झालं माझं.
हाँ, तो माँ के दर्शन एटलीस्ट उसका, हमें हम भक्तों का यही रहता है कि हम अपने जो आराध्य उनसे मिल लेते हैं, उसकी खुशी में हम ये चीज़ें भूल जाते हैं। बट ये चीज़ें बहुत गंदी है जो हो रही है इस प्रकार से मंदिरों में। मुंबई के मंदिर बहुत बेटर है, बहुत बेटर है, और मैं बार बार बोलता हूँ बहुत बेटर है। <laughs> मैनेजमेंट आपको बता दूँ, सिद्धिविनायक मंदिर में इतनी गर्दी रहती है, इतनी भीड़ होती है, बट आप छोटा सा एक इतना बड़ा पाँच रुपए का फूल लेके जाते हो ना, वो बप्पा के चरणों पे जाता ही जाता है। कोई आपको धक्का बुक्की नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा, आपसे वो फूल लेके बप्पा के चरणों में रखा ही जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो फूल आपको फेंकना पड़े दूर से या कुछ करना पड़े। तो बहुत अच्छा सिस्टम है, ऐसा हर जगह होना चाहिए। तो कोई नहीं, तो बोल दीजिए जय माँ काली, जय माँ तारा, और निकलते हैं माँ भवतारिणी के दर्शन को। सो अभी हम लोग Kalighat मेट्रो स्टेशन पे आ गए। ये अंडरग्राउंड मेट्रो फर्स्ट टाइम इसका भी एक्सपीरियंस, और बहुत इजी है। मेट्रो से डायरेक्टली Dakshineshwar उतर जाना है, वहाँ से लगभग Dakshineshwar ये भी मेट्रो का स्टॉप है, वहाँ से कुछ एक डेढ़ किलोमीटर पे, उससे भी कम में है। तो हमारी मेट्रो आ चुकी है। अभी ये मेट्रो से हम लोग जाएंगे माँ भवतारिणी के दर्शन को।
तो ये बैक साइड में अपने हैं Dakshineshwar मंदिर, Dakshineshwar स्टेशन, मेट्रो स्टेशन और रेलवे स्टेशन भी है। और वो पूरा मंदिर की तरह ही बनाया हुआ है, जैसे Dakshineshwar माता काली का मंदिर है उसी टाइप का बहुत खूबसूरत सा बनाया हुआ है। और अपने को यहाँ से यहाँ से जाना है मंदिर, और मंदिर के लिए यहाँ से बाहर से e rickshaw and auto rickshaw भी मिल जा रही है, बट हम लोग पैदल जा रहे हैं। ये ब्रिज एक बनाया हुआ है, ब्रिज डायरेक्टली आपको मंदिर लेके जाएगा, तो ब्रिज पकड़ लेना है और मंदिर चले जाना है, स्टेशन के बाजू से ही है। सो ये बैक साइड में है Dakshineswar metro station, and metro station से और रेलवे स्टेशन भी है, ये रेलवे स्टेशन है, तो दोनों से ज्वाइंट होके ये ब्रिज बनाया हुआ है। तो ब्रिज पकड़ लेना है, ऑटो रिक्शा या किसी को ई रिक्शा नहीं करनी तो ब्रिज पकड़ लेना है और स्ट्रेट ब्रिज जाएगा मंदिर को। दस से पंद्रह मिनट शायद I think walkable distance है, मंदिर को ही सीधा चले जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना। तो kalighat मंदिर एंड Dakshineshwar मंदिर आना बहुत ईजी है, दोनों वेल कनेक्टेड है मेट्रो से, तो आराम से मेट्रो से आ सकते हैं। फिर दूसरा आपके ऊपर है रिक्शा से, जैसे हम लोग ने सुबह में टैक्सी कर लिया था, सुबह मेट्रो इतना जल्दी ओपन नहीं थी, बट हम लोग ने ज़्यादा ही हाई कर लिया। पाँच बजे मंदिर ओपन नहीं हुआ था, मंदिर हुआ साढ़े छः बजे या पौने सात बजे ओपन हुआ है, तो इसीलिए मेट्रो से चले जाते तो हमारे वो पैसे बच जाते, लेकिन हम लोग ने अरे यहाँ से पूरा मार्केट भी लगा हुआ है, तो यहाँ पे ब्रिज के ऊपर ही पूरा जो पूजा अपना भेंट लेना है उसके शॉप से। मंदिर का कलश दिख रहा है सामने, आप लोगों को पता नहीं दिखता रहेगा कि नहीं, ये ब्रिज के पीछे ये वाला है, ये वाला मंदिर, तो सामने ही मंदिर है, वहाँ से भी ले सकते हैं, या ब्रिज ये इसीलिए बनाया गया कि यहाँ पे पूजा बीजा का सब सामान मिलता है, तो यहाँ से भी ले सकते हैं आराम से। जय माँ काली। तो सब लोग आप लोग भी बोल दो जय माँ काली। और यहाँ पे है माता दक्षिणेश्वरी भवतारिणी का मंदिर, और बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है, तो ये मंदिर है दक्षिणेश्वरी माता और दक्षिणेश्वरी भवतारिणी, लेकिन जो kalighat मंदिर है वो ही दक्षिणेश्वरी माता है, वो है शक्तिपीठ। और यहाँ पे माता रानी रासमणि जी ने माता जी का मंदिर बनवाया था, तो यह है Dakshineshwar Kali मंदिर। लेकिन जो kalighat का जो मंदिर है वो असली शक्तिपीठ है।
और यहाँ पे माता स्वयं माता ने दर्शन दिया है श्री बामा खेपा जी को। और ये मंदिर का बैक साइड है, मंदिर में मोबाइल कैमरा अलाउड नहीं है। ये पूरे जो दिख रही है शिव मंदिर है, बारह वो बारह उसमें शिवलिंग है। तो मंदिर के अंदर मंदिर का परमाइसेस बहुत खूबसूरत है, और बट उसके अंदर मोबाइल कैमरा अलाउड नहीं है, और जो कि बेटर है, सब लोग भक्ति में लगे रहते हैं। और दर्शन भी बहुत सुलभ, Kalighat मंदिर से बहुत अच्छे दर्शन यहाँ पे।
और एक भी पंडित नहीं।
एक भी पंडित आपको नहीं मिलेंगे, एक रुपये का भी आपको कुछ नहीं करना है। बाहर से अपने को कोई ऊपर ब्रिज पे है जो सामान, वहाँ से आप लोग भेंट ले लो और भेंट लेके डायरेक्ट मंदिर में आके चढ़ा दो। और माता रानी के दर्शन भी बहुत खूबसूरत से हो जाते हैं, खूबसूरती से। तो मंदिर के पीछे घाट है, वो घाट देखने हैं हम लोग, ये बाथिंग घाट है। तो ये है बाथिंग घाट और पीछे है Dakshineshwar दक्षिणा काली मंदिर। और ये है बाथिंग घाट। हम लोग को भी नहाने का मन हो रहा है, बट नहाएंगे नहीं। नहाएगा तू? <laughs> हम लोग सुबह ही नहा लूँगा, थोड़ा सा हाथ पैर धो लेते, छिड़क लेते पानी, और चलते हैं यहाँ से। बन जाएंगे आद्या माँ का दर्शन को। यहाँ पे नज़दीक में आद्या माँ का भी मंदिर है।
आता पण आता बनवली असं मूर्ती आहे ना।
तो ये बैक साइड में रानी रासमणि जी का मंदिर, और यहाँ से फिर है माता Dakshineshwar Kali. तो यार यहाँ का और Kalighat का क्या ही अंतर है, मतलब ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यहाँ पे आके दिल बाग बाग हो जा रहा है। Kalighat से निकल के पूरा मूड ऑफ हो गया था, लेकिन माता रानी के दर्शन से नहीं बोल रहा हूँ मैं, दर्शन तो इतने अच्छे हुए कि पूछने का नहीं, मैं वो पंडितों के व्यवहार से बोल रहा हूँ। और यहाँ पे आसपास में बैठने के लिए जगह है, पानी पीने का, souvenir shops and fooding beading सब कुछ बनाया गया। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा मैनेजमेंट है। तो थोड़ा Kalighat की तरफ भी ध्यान दे दो। इक्यावन शक्तिपीठों में से एक, और कई कई ग्रंथों में प्रमुख चार पीठों में से भी एक मुखखंड, लेकिन ज़्यादा मान्यता उसको प्राप्त नहीं है, बट फिर भी इक्यावन शक्तिपीठों में से एक तो है। और Dakshineshwar Kali वही है, वही यहाँ पे भी आई है माता, और वही है मेन Dakshineshwar Kali. तो वहाँ पे इन्होंने कुछ भी ध्यान नहीं है, गंदगी, डेवलपमेंट नहीं है, कुछ नहीं है। तो थोड़ा सा बुरा लगता है देख के कि इतने अच्छे, इतने पवित्र स्थान की क्या हालत हो चुकी है। और वहीं एक ये है, पूरा कॉरिडोर इतना खूबसूरत है, पीछे मंदिर भी दिख रहा है, दर्शन कर लो कलश का आप लोग। तो पूरा कॉरिडोर इतना खूबसूरत है कि बता नहीं सकते। तो अभी अपन लोग यहाँ से निकल रहे हैं और यहाँ से पास में ही है आद्या माँ मंदिर, आद्या काली, और वो मंदिर बहुत ही स्पेशल है। वहाँ पे माता के दर्शन नहीं होते किसी को भी, एक स्पेसिफिक टाइम के लिए आप दूर से माता के दर्शन कर सकते हो। तो अभी आप लोग वहाँ पे जाएंगे और मंदिर के दर्शन करेंगे। तो आद्या माँ जाने के लिए Dakshineshwar Kali मंदिर से जब अपन बाहर आएंगे तो वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं, सात सौ मीटर यानी एक किलोमीटर लगभग होगा, पैदल आ सकते हैं, या फिर बाहर ई रिक्शा मिल जाती है, दस रुपये पर सीट है पर हेड के हिसाब से। और आद्या माँ, हाँ, तो डायरेक्टली वो तो ऊपर डायरेक्टली भी जा सकते हो और आद्या माँ के गेट पे ही आपको छोड़ देगा।
डायरेक्ट भी
तो वहाँ से आद्या माँ के दर्शन कर लीजिए, फिर वापस Dakshineshwar मेट्रो स्टेशन आ जाइए और वहाँ से फिर अपने डेस्टिनी पे चले जाना है। सो जय माँ काली भाई लोग, अपने अपने पानी की बॉटल।
जय महाकाली। किसका है आपका?
सो, अपने आद्या माँ के दर्शन हो गए। आद्या माँ का मंदिर हमेशा बंद रहता है, दर्शन दूर से होते हैं, और वो भी मंदिर बंद ही रहता है। बाजू में छोटा सा प्रतिरूप भी है, उसके दर्शन होते हैं और कलश के दर्शन होते हैं। इसकी बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। अपने माता सुबह सुबह अपन लोग ने दर्शन किया माता Kalighat काली के, Dakshineshwar Kali के, फिर माता भवतारिणी के, फिर माता आद्या आद्य काली के, और अपने तीनों दर्शन बहुत अच्छे से हो गए हैं। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में जय माँ काली लिख देना, जय माता दी लिख देना।
सबसे बड़ा सबसे अच्छा दर्शन दक्षिण काली काली।
Dakshineshwar Kali के माता के, यानी माता Dakshineshwar Kali के दर्शन बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से, क्योंकि मंदिर परमाइसेस में उतना मैनेजमेंट है, उतना खूबसूरती से उन लोग ने सब कुछ किया है, तो बहुत अच्छे से दर्शन हो गए। एंड तो अभी अपन लोग चल रहे हैं, अपनी ट्रेन है और मैं आप लोगों को बहुत अच्छे टूर पे लेके जाने वाला हूँ। तो स्टे ट्यून्ड विद अस और अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, क्योंकि आप लोग कहाँ जाने वाले हो अभी नहीं बताएंगे, डायरेक्टली वहाँ पे स्वागत करेंगे। और अपनी ट्रेन है इसलिए हम लोग घाई गड़बड़ी में निकल रहे हैं जल्दी जल्दी में, क्योंकि कल तो ट्रेन हम लोग का प्लानिंग था कल का, कल हम लोग के एक माता के दर्शन करने थे, फिर आज दो करने थे, लेकिन हम लोग का ऐसा हुआ नहीं क्योंकि ट्रेन लेट हो गया एज you know, तो रात हो गई, तो रात में तो कुछ हुआ नहीं, हावड़ा ब्रिज घूम के आए। अभी हमारे तीनों दर्शन बहुत अच्छे से हो गए, तो घाई घाई में हम लोग जल्दी जल्दी जा रहे हैं और ट्रेन है, और मिलते हैं नेक्स्ट डेस्टिनी पे डायरेक्टली। तब तक के लिए जय माँ काली, नमस्कार।